चप्रस सहर के मुफसिल थानातरगत मरहिया गाउं में एक ट्रक अनियंती थोकर एक घर एवम दुकान में से जाड़ टकराया जिसके करण दुकान और घर का काफी सामान चतिग्रस्ट हो गया बताया जा रहा है कि अस्थानिय निवासी अजय सर्मा के घर और लकड़ी के दुकान में ट्रक अनियंती थोकर घुस गया जिसके करण उस दुकान में सो रहा एक युवक भी गंबी रुप से गायल हुआ है इस घटना के बाद चालक ट्रक से कुद कर भाग निकला लेकिन खलासी को लोगों ने पकर लिया और इस घटना की सुचना मुफसिल थाना जैक्स को दी गई सुचिना के बाद मौके पर पहुंची मुफसिल थाना पुलिस ने खलाशी को गिराफतार कर लिया वही ट्रक को भी जब्त किया गया है रिपोर्ट हलचल नुई 24 छप्रा रैवर भग गया है खलाशी को थाना लेके गया है रैवर भग चुका है पूरा कितना समान पर बाद हुआ है आदमी के दो जग एक आदमी के दो जग चोट लगा हुआ है जो इसमें सो रहा था बाकि सिच को सब नुक्साने हुआ है कितना बहुत स्राव नुक्सान हुआ है हैं यह सबूदा तिन सामानों किछती हुए है अब का अर्ब भराद कि विये वताई कितने सबूदों किछती हुई है कम से कम निम्हां यह किनका ने कर्माद कहा है और जो इसके पहले वेकिए अजय सर्मा उनका लड़का लोग चोटा चोटा उनका बच्चा है वो लोग रहता है यहां पे वो लोग इस अब रात दिन पर चाहरा काम करते हैं वो लोग आज और रट के समान था पूरा परा हुआ था अज़ाई कर दिया है लोग आए पूरा करक़ गिरा ओता पत्राको वी सब उडाए यूदा पूरा पीया हुआ था है अब झाली के गया है ताना तो आया गया उसके बाद को लेकर गया थाना ले जाने के बाद बोला है कि जो आएगा उसके बाद मेरे को कॉल कर कर वात करके गया है कि को भी तो यह नहीं को दिख भी नहीं रहा है नहीं ठाना तो आया गया उसके बदी कोई नहीं दिख रहा है जानते हैं कि